jyotish के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें AstroEdify चैनल को और नोटिफिकेशन के लिए दबाएं इस बेल आइकन को। Namaskar, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम जानेंगे कि कुंडली में वो कौन सी परिस्थितियां होती हैं जिनसे हम ये देख पाते हैं कि व्यक्ति के जीवन में कभी कोई कर्ज चढ़ सकते हैं, वित्तीय समस्याएं पैदा हो सकती हैं और किसी भी प्रकार की, जैसे कई लोगों को बचत नहीं होती, पैसा तो आता है बट ठहरता नहीं है, या कोई भी लोन्स चढ़ जाते हैं तो लोन्स उतरते नहीं हैं, या फिर जो है कोई भी जो एसेट्स आपने बनाए होते हैं वो कहीं ना कहीं किसी तरीके से उनका व्यय हो रहा होता है, नुकसान हो रहा होता है। तो ये कौन से ऐसे योग होते हैं जिसके माध्यम से कुंडली में ये तरीके की परिस्थितियां जीवन में पैदा हो सकती हैं और इनके उपाय क्या होते हैं, इसके बारे में भी हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आज अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए वेबसाइट पर जा सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो आज हम जान रहे हैं कि कुंडली में ऐसी कौन सी परिस्थितियां, कौन से योग होते हैं जो जीवन में आर्थिक संकट या आर्थिक समस्याएं पैदा कर सकते हैं। और यदि आप भी ऐसी परिस्थितियों से जूझ रहे हैं कि लोन्स काफ़ी हो रहे हैं, ऋण चढ़ रहे हैं, ऐसे ऋण हैं जो उतर नहीं रहे हैं, पैसा आता है पर रुकता नहीं है, या फिर पैसे का किसी न किसी वजह से आकस्मिक हानि या व्यय होता रहता है, और जो भी आपने संपत्ति बनाई है उसका एक वक्त के बाद या तो उसमें कोई परेशानियां खड़ी होती है या उसका विनाश हो रहा होता है, तो ये कौन सी ऐसी योग होते हैं उनके बारे में जानेंगे और इसके उपाय क्या होते हैं जिनके माध्यम से इसको बेहतर किया जा सके, ठीक किया जा सके, उसको भी भलीभांति समझा जाएगा। तो पहले बहुत ही सरल है कि देखिए, कुंडली में अपने कुछ एक ऐसे भाव और ग्रह होते हैं जो कि संपत्ति और धन के कारक माने गए हैं। अगर वो कुंडली में अच्छी परिस्थिति में होंगे तो जीवन में भले ही कोई ऐसी अशुभ दशाएं भी हों जो संकट पैदा करें भी, तो भी व्यक्ति के जीवन में वो आर्थिक समस्याएं पूर्ण रूप से दरिद्र की परिस्थितियां जीवन में पैदा नहीं करेंगे। पर अगर ऐसे योग हैं जो कि जो अभी जिनके बारे में बात करेंगे, वो अगर काफ़ी ज़्यादा जो है नकारात्मक परिस्थितियां बना दे रहे हैं धन को लेकर के, संपत्ति को लेके, तो वह व्यक्ति के जीवन में काफ़ी ज़्यादा आर्थिक समस्याएं पैदा करते हैं। तो अब यहाँ पे पहले जो एक कारक माने जाते हैं भाव और ग्रह, उनको देखते हैं। तो देखिए, दूसरा भाव धन का होता है। कुंडली में दूसरा भाव और दूसरे भाव का स्वामी कैसा है, ये धन का है, यानी धन संचय, जो पैसा आप बचाते हैं, जो पैसा आपके पास संपत्ति के रूप में इकट्ठा होता है, लिक्विड मनी, वो दूसरा भाव है। ग्यारहवां भाव, ग्यारहवां भाव लाभ स्थान है, यानी सोर्स ऑफ इनकम, कौन कौन से माध्यमों से पैसा आ रहा है आपके पास, तो इनकम इनफ्लो ग्यारहवां भाव। दूसरा और ग्यारहवां भाव और दूसरे और ग्यारहवें भाव के स्वामी, ये बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, ये धन की परिस्थिति कुंडली में तय करते हैं। उसके अलावा लग्नेश, लग्न और लग्नेश, लग्न और लग्नेश बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये पूरी कुंडली का बल तय करते हैं। अगर लग्न और लग्नेश कमजोर पड़ेंगे तो भी जो है कुंडली में ताकत नहीं होगी।
कहीं ना कहीं जीवन में परिस्थितियां विकट रूप से खड़ी करने की ताकत इनके पास होती है। वो करियर में भी प्रॉब्लम दे सकता है, आपके हेल्थ को भी खराब कर सकता है और आर्थिक समस्याएं भी पैदा कर सकता है। तो लग्न और लग्नेश जन्म कुंडली में कैसे हैं वो बहुत देखा देखा जाना चाहिए। इसके बाद नवा भाव, नवा भाव भाग्य का होता है, लक्ष्मी स्थान माना गया है। तो नवा भाव और नवे भाव का स्वामी, तो भाग्य का ये अर्थ नहीं है कि आप बहुत लकी हैं, भाग्य का अर्थ होता है कि प्रोटेक्शन। एक होता है कि भाई भाग्य मतलब वह सारी मौके जीवन में जिसका जैसे हम कहते हैं सौभाग्यशाली है, तो इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति को ऐसी परिस्थितियां, ऐसे मौके जीवन में प्राप्त होते हैं जो उनको सहायता करते हैं आगे बढ़ने के लिए और उनको एक बेहतर मुकाम देते हैं। बट अगर नवा भाव खराब हो जाता है, नवे भाव का स्वामी खराब हो जाता है तो दुर्भाग्य है। दुर्भाग्य का अर्थ है कि आप कितनी ही मेहनत मशक्कत कर लीजिए, कितने ही क्षमताएं हों आपके पास, कितने ही आप स्किलफुल और टैलेंटेड हो, अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, मौके नहीं मिलेंगे। और मौके नहीं मिलेंगे तो आपको अपनी प्रतिभा को दिखाने का जो है एक लोगों को दिखाई दे कि प्रतिभाशाली व्यक्ति, वो भी नहीं हो पाता। तो यहाँ पे नवम भाव बहुत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि नवा भाव भाग्य का भी है और लक्ष्मी स्थान माना गया है। तो नवा भाव अगर कमजोर है या नवे भाव का स्वामी कमजोर है तो भी जो है संपत्ति अगर आ भी जाए तो ठहरेगी नहीं, कुछ भी हो जाए नहीं ठहरेगी, मतलब असंभव है ये। तो यहाँ पे नवा भाव बहुत जरूरी। इसके बाद आते हैं दो ग्रह, ग्रह हैं गुरु और शुक्र। तो गुरु और शुक्र जो है वो धन के कारक है। गुरु नारायण का रूप है और शुक्र लक्ष्मी का रूप है। तो ये दोनों सिंबलाइज करते हैं विष्णु और लक्ष्मी, यानी कंट्रोलर है वेल्थ के, पैसा, धन, संपत्ति, यश, ऐश्वर्य, एक सम, समृद्धशाली जीवन, प्रॉस्पेरिटी जिसे कही जाए, वो इन दो ग्रहों के हाथ में होती है। तो अगर जो पैरामीटर सब मैंने कहे कि दूसरा ग्यारह, दूसरा नवा ग्यारहवां भाव और इनके स्वामी ग्रह, लग्न और लग्नेश, गुरु और शुक्र, ये अगर कुंडली में अच्छे हैं किसी भी व्यक्ति के, और इनको दोनों कुंडलियों में आप देखेंगे, जन्म कुंडली में भी देखेंगे और नवांश कुंडली में भी देखेंगे, तो जन्म और नवांश कुंडली में अगर इनकी परिस्थितियां अच्छी हैं तो ये मान के चलिए कि अगर ऐसी दशाओं से आप गुजर भी रहे हैं कि जिसमें जो है आपको कोई आ, समस्याएं दिखाई देती हैं कि भाई आ, करियर में इंस्टेबिलिटी हो रहा है, इनकम में प्रॉब्लम हो रहे हैं, पैसे के खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं, आकस्मिक धनहानि हो रही है, कुछ भी हो रहा है, बट या कोई ऋण चढ़ रहे हैं या कुछ भी हो, अगर ये परिस्थिति में ठीक ठाक हैं तो ये जो भी हमने बातें कही अभी, तो ये कुछ भी हो, एक बात तय होती कि आपको उन परिस्थितियों, उन विकटतम स्थितियों से बाहर ज़रूर निकालेंगे, कुछ भी हो जाए। तो अगर आपके लोन्स हैं तो लोन सेटल ज़रूर होते हैं। दशा पे बहुत डिपेंड करता है, अगर दशा खराब ग्रह की चल रही है तो ये और ऐसे योग थोड़े निगेटिव हैं तो वो निगेटिव सिचुएशन पैदा करते हैं। बट अगर जो मैंने पैरामीटर कहे ये ठीक है तो आपको इस ये कुछ भी हो जीवन में आर्थिक जो संकट होता है, फाइनेंशियल क्राइसिस कि पैसा नहीं है, गरीबी हो गई है, वह चीज़ से हमेशा दूर रखेंगे। कुछ भी हो जाए, कोई ना कोई रास्ते ज़रूर तैयार हो जाते हैं जहाँ से इनकम आती है। दूसरी बात रहती है कि अगर ये जितने ही खराब हो जाएंगे, जितने ही खराब हो जाएंगे, तो यानी दूसरा और दूसरे भाव का स्वामी, नौवां भाव नौवें भाव का स्वामी, ग्यारहवां भाव ग्यारहवें भाव का स्वामी, लग्न और लग्नेश, गुरु और शुक्र, अगर ये पीड़ित है तो पीड़ित का अर्थ है कि ये अशुभ राशियों में, शत्रुगत राशियों में, नीच के हैं, नीच भंग बना नहीं रहे हैं, इनका संबंध छठे आठवें बारहवें भाव से खराब रूप में बना हुआ है, मंगल शनि राहु केतु से पूरी तरह नकारात्मक रूप से पीड़ित हैं, तो भी यहाँ पे ये कंडीशन देखी जाएगी कि ये अफ्लिक्शन पैदा होगा, कुपित हो जाएंगे, पीड़ित हो जाएंगे, जिसके चलते धन की समस्याएं या आर्थिक संकट पैदा होता है। और ध्यान रखिए, मंगल शनि राहु केतु ये खराब स्थिति में ही अगर हैं तो ही ये जो है माने जाएंगे हानि के लिए। ऐसा नहीं होता है कि मंगल शनि राहु केतु अगर अच्छी परिस्थिति में है तो ये पैसा दे, दे भी पाते हैं, बट अगर ये अच्छे, क्योंकि ये धन के कारक नहीं है, मंगल शनि राहु केतु पैसे के कारक नहीं है, ये या तो पैसे का व्यय दिखाते हैं, कर्जे दिखाते हैं या गरीबी दिखाते हैं। इनके हाथ में जो है इसमें राहु है जो पैसा ला भी सकता है, बट उसकी एक पर्टिकुलर कंडीशंस होती हैं, वरना राहु व्यय ज़्यादा करवाता है। बाकी मंगल शनि केतु ये धन के ग्रह नहीं है, धन के खर्च, व्यय या किसी प्रकार के ऋण आ, या फिर कोई ना कोई नुकसान दिखाने वाले ग्रह माने गए हैं। पर अगर हम ये अच्छे बैठे हैं, मान लीजिए अगर ये अपनी राशियों में है, उच्च के हैं, अच्छे परिस्थितियों में है, धन और लाभ में अच्छे परिस्थितियों में बैठते हैं, तो ये मेहनत मशक्कत से धन लाते हैं और लंबे समय ठहराव भी देते हैं। बट अगर ये खराब है तो की वर्ड है कि अगर मंगल शनि राहु केतु बर्बाद हैं कुंडली में, और जो पैरामीटर का है टू नाइन इलेवन, दूसरा नवा ग्यारहवा भाव और उनके स्वामी और लग्न और लग्नेश और गुरु और शुक्र, अगर इनके ऊपर इनका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा तो ये अशुभ योग बना देंगे संपत्ति को लेके, पैसों को लेके, धन को लेके कुंडली में। तो इसमें ये जरूर देखें कि छठे आठवें बारहवें भाव और खराब मंगल शनि, खराब राहु, खराब केतु जो है अगर आ रहे हैं और इनका इम्पैक्ट, इनका प्रभाव इन भावों पे और इन ग्रहों गुरु शुक्र वगैरह पे गया हुआ है, तो यह परिस्थिति वित्तीय समस्याएं पैदा करती है, संपत्ति के लिए अशुभ मानी जाती है। अगर संपत्ति या तो देते नहीं है और अगर दे भी देते हैं तो ठहरने नहीं देते, पैसा ले भी आएंगे तो रुकेगा नहीं। तो यहाँ पे ये बात, ये आपको पैरामीटर देखने हैं। और छठे आठवें बारहवें भाव का कनेक्शन क्यों? क्योंकि भाई छठा भाव लोन्स, Debts, कर्जों का होता है, ऋणों का होता है, किसी प्रकार के हमारे जो है कोर्ट कचहरी के मामलात हैं वो देखे जाते हैं, डिस्प्यूट्स हैं। ऐसे ही आठवां भाव, आठवां भाव होता है sudden ups and downs, changes, आकस्मिक जो है रूप से परिवर्तन किसी प्रकार का, तो आठवां भाव भी जो है अस्थिरता बहुत पैदा करता है, इनस्टेबिलिटी। बारहवां भाव लॉसेस का ही माना गया है। तो आ, तो आ, इनमें क्या होता है कि अगर ये अच्छे हैं छठे आठवें बारहवें भाव, तो ये करियर और पैसा उन इलाकों से लाएंगे जो छठे आठवें बारहवें भाव के लिए अच्छे माने गए। जैसे बारहवां भाव विदेश का है तो विदेश से किसी प्रकार का कनेक्शन बन जाए तो पैसा आता है।
ऐसे ही छठा भाव सर्विस का होता है, या कोई जो भी छठे भाव के फील्ड्स है, जैसे हेल्थ केयर सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है, बैंकिंग सेक्टर है, फाइनेंशियल सेक्टर है, एक्सेट्रा। तो जो इनके इलाके वहाँ से पैसा आता है। बट अगर जो है ये अशुभ हैं तो ये क्या करेंगे कि भाई कहीं ना कहीं करियर में इनस्टेबिलिटी पैदा करते हैं कि व्यक्ति कोई ऐसे क्षेत्रों में काम कर रहे होते हैं जो कि लंबे समय ठहरने नहीं देते और पैसा नहीं लाने देते। तो ये बहुत बड़ी एक दुविधा बन जाती है। तो कुंडली को इस माध्यम से ज़रूर देखिए। पर जो एक पैरामीटर मैंने कहे, इनको आपको जन्म कुंडली में भी देखना है, नवांश कुंडली में भी देखना है। अगर नवांश में ग्रह मान लीजिए जन्म कुंडली में अच्छे हैं, नवांश में खराब हो गए, तो शुरुआत में सफलता देंगे, बाद में पतन दे देंगे। और अगर नवांश में बेहतर हैं, लग्न में थोड़े कमज़ोर हैं, तो क्या होगा कि पहले संघर्ष बहुत होता है, फिर धीरे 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 व्यक्ति उससे बाहर निकल पाते हैं। तो ये से दोनों कुंडलियों को जरूर देखें जज करने के लिए कि संपत्ति और पैसे और धन की परिस्थिति जीवन में कैसी रहेगी। दूसरा यहाँ पे रहता है पांचवा पांचवा भाव का स्वामी, वह इसलिए क्योंकि ये निवेश का माना गया, जो लोग भी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, खास तौर से कोई भी स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट्स है वो पांचवें भाव के हैं। तो अब यहाँ पे एक हो गया कि हम जो है पैसा कहीं जहाँ से हम इनकम है काम कर रहे हैं वहाँ से तो आ रहा है, वो अलग बात है, बट हम निवेश करते हैं तो वहाँ से भी कई दफ़ा इनकम आती है। तो अब अगर ऐसी परिस्थिति हो कि पांचवें और पांचवें भाव के स्वामी पे खराब प्रभाव है, अच्छे नहीं बैठे हैं, और चंद्र बुध राहु ये जो कारक होते हैं शेयर बाजार के कारक होते हैं, तो अगर ये अशुभ हैं तो मान लीजिए अगर पांचवें पांचवें भाव के स्वामी का संबंध छठे आठवें बारहवें भाव से बन गया, अस्त हो गया, वक्री हो गया, पूरी तरीके से जो है उसके ऊपर मंगल शनि कुपित राहु केतु का प्रभाव पड़ा हुआ है, चंद्र बुध राहु कुंडली में अच्छी स्थिति में नहीं बैठे हैं, तो यहाँ पे क्या होगा कि जो भी निवेश आप खास तौर से शेयर बाजार में या किसी भी प्रकार के सट्टा बाजारी वाले निवेश करेंगे उसमें गारंटी नुकसान होगा। अगर नुकसान होगा तो इसमें कई दफ़ा पांचवा भाव सट्टा बाजारी का भी होता है और जुए का भी होता है, गैम्बलिंग या कोई भी ऐसे इन्वेस्टमेंट्स जो कि जल्दी रिटर्न देते भारी मात्रा में, तो पांचवा भाव देखा जाता है। तो अब पांचवें भाव धन और लाभ के स्वामी बहुत बढ़िया होने चाहिए, तब तो हम देखते हैं कि हाँ इंसान जो है जीवन में स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट से अपने जो है जो एक रिस्की इन्वेस्टमेंट्स होते हैं उनसे भी पैसा कमा पाएंगे। बट अगर जो है ये ख़राब है तो यहाँ पे इनसे दूर रहने में ही भलाई है, क्योंकि अधिकतम समय ऐसा होगा कि अगर आप इनमें भी अपना जो है पैसा डालेंगे तो नुकसान ही उठाते हैं। दूसरा होता है चौथा भाव। चौथा भाव होता है इमूवेबल एसेट्स, यानी फिक्स्ड एसेट्स जो होते हैं, अचल संपत्ति, वो चौथा भाव है, जमीन जायदाद। तो अगर चौथा भाव, चौथे भाव का स्वामी मंगल शनि शुक्र और चतुर्थांश कुंडली हम देखते हैं प्रॉपर्टीज़ और जमीन जायदाद के लिए, तो अगर उनमें भी अशुभ योग बने, यानी चौथे चौथे भाव के स्वामी के ऊपर पाप प्रभाव है, मंगल शनि शुक्र अच्छे नहीं है, और आठवें आठवें भाव का स्वामी अच्छा नहीं है, तो ये क्या है, कंस्ट्रक्शन, लैंड, प्रॉपर्टीज़ और आपका जो भी आपकी विरासत मिलती है, इनहेरिटेंस, इनसे या तो नुकसान देता है या भी मिलते ही नहीं या बन नहीं पाते हैं, और अगर बनते हैं तो इनका विनाश हो जाता है। तो ये चीज़ जो है देखनी मिलेगी। और इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया है कि भाई कौन से ऐसे योग होते हैं जिसमें मल्टीपल जो है हाउसेस होते हैं, लैंड्स होता है, प्रॉपर्टी होता है, उनसे फ़ायदा होता है, वो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। बट यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ भी संपत्ति का हिस्सा है, इसलिए अगर चौथे चौथे भाव के स्वामी, आठवें आठवें भाव के स्वामी मंगल शनि शुक्र और चतुर्थांश में इनके योग अशुभ बने तो ये संपत्ति या तो बनने नहीं देंगे, बनने देंगे तो रहने नहीं देंगे या इस्तेमाल नहीं होने देंगे या फिर उसका विनाश करा देंगे। तो ये देखा जाना चाहिए। या जैसे कई लोग अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी में पैसा डाल देते हैं, अटक जाती, मिलती ही नहीं है, या फिर कोई डिस्प्यूट्स क्रिएट हो जाते हैं, या तो लीगल डिस्प्यूट्स खड़े हुए हैं, परिवार में ही मुसीबत चल रही है, प्रॉपर्टी अटकी पड़ी, कोई उसका जो है फ़ायदा नहीं उठा सकता। तो ऐसे जो मुद्दे हैं इनमें छठे आठवें बारहवें भाव का ज़बरदस्त प्रभाव होगा। खराब सूर्य, खराब मंगल, खराब शनि और राहु, ये सब कोर्ट कचहरी के मामले और हर प्रकार के शत्रु पक्ष को जन्म देते हैं। तो यहाँ पे ये बात रहती है कि ये सारे जो योग हैं ये संपत्ति के लिए, चाहे वो अचल संपत्ति हो चाहे चल संपत्ति हो, बचत हो चाहे ऋण हो, चाहे किसी भी प्रकार की परिस्थितियाँ हो, इनको खड़ा करते हैं और इन जीवन में वित्तीय या आर्थिक समस्याएं पैदा करने की इनकी क्षमता ज़्यादा होती है। या जैसे कई लोग जो हैं बहुत ज़्यादा जो जो व्यापार करते हैं खासतौर से, उनके केस में भी क्या होता है, पैसा नहीं आता टाइम से और loan cycle never ending loan cycle है। आपके पास जो है पैसा आ भी रहा है तो आप नेट लॉस में चले पड़े, पैसा आ रहा है कर्जों में जा रहा है, फ़ायदा कुछ नहीं हो रहा। तो ये भी इससे देखने मिलता है। तो यहाँ पे ये क्या है कि ये परिस्थितियाँ अभी आपको कही गई जो यहाँ पे पैदा करती हैं ऐसी पर, ऐसे कंडीशंस जीवन में जो कि फाइनेंशियल डिस्ट्रेस खड़ा करते हैं, चाहे वो लोन्स के फॉर्म में हो, Debts के फॉर्म में हो, चाहे वो आपके संपत्ति कोई एक्सपेंडिचर अचानक से खड़े होते जाएं, वो कोई लीगल डिस्प्यूट्स खड़े हो जाएं, या कोई व्यय आकस्मिक रूप से हैं, या फिर किसी तरीके के इन्वेस्टमेंट्स में लॉसेज हैं, प्रॉपर्टीज़ में लॉसेज हैं, ये सब इससे देखे जा सकते हैं। अब इनकी कंडीशंस क्या थी वो आपको बता दी। बट एक बात जैसे मैंने कहा, जितने ये भाव जो मैंने कहे, दूसरा, ग्यारहवां, नवा, लग्न और लग्नेश और गुरु शुक्र, ये अच्छे होंगे तो उतना ही जो है अगर कोई ऐसे योग है जो कर्जा चढ़ा भी रहे हैं, ऐसी दशाएं हैं जो जीवन में वित्तीय अस्थिरता पैदा भी कर रही हैं, तो जैसा मैंने कहा ये बात निश्चित होती है कि कुछ भी हो आप उस स्थिति से बाहर अवश्य निकलेंगे, चाहे जो भी हो जाए। बट ये है कि अगर ये जितने ही बलहीन होंगे, कुपित होंगे, पीड़ित हो जाएंगे, अच्छी स्थिति में नहीं बैठेंगे, उतनी ही ज़्यादा आर्थिक अस्थिरता और आर्थिक संकट को बढ़ाते जाते हैं।
तो यहाँ पे ये योग थे। पर अब इसमें मेन मुद्दे पे आते हैं कि, कि कौन से ऐसे उपाय हैं जो व्यक्ति को इन परिस्थितियों में करने चाहिए। मैं दो तरीके के उपाय यहाँ कहूँगा। एक होते वास्तविक, अगर आप वास्तविक उपाय करने के इच्छुक नहीं है तो ये मान के चलिए कि आप कोई भी उपाय कर लीजिए, आपका कोई भला नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे ये बात समझिए कि यहाँ पे वास्तविक परिस्थितियों को ध्यान में रखिए। कई दफ़ा ऐसा होता है, जैसे मैंने बात कही कि निवेश कर रहे हैं शेयर बाजार में या कहीं कोई सट्टा बाजारी कर रहे हैं, तो अब उसमें भारी भरकम नुकसान हुआ तो व्यक्ति फिर सोचता है कि उस लॉस को कवर करने के लिए मैं और बड़ा सट्टा खेलूंगा, और नुकसान करते हैं बिल्कुल गर्त में पाताल में घुस जाते हैं। तो यहाँ ध्यान रखिए कि इस तरीके की अगर आपकी परिस्थितियाँ हैं तो पहले तो avoid these kind of scenarios. जो अगर आप ऐसे रिस्की इन्वेस्टमेंट्स करे पड़े हैं जिसमें आप एक उम्मीद लगाए बैठे हैं कि कहीं ना कहीं अचानक से मैं लॉस रिकवर कर लूँगा, तो मान के चलिए अगर ये ऐसी परिस्थिति है तो होने वाला है नहीं, बहुत मुश्किल है। तो पहले तो ये सोचिए कि वास्तविक थोड़ा दृष्टिकोण रखने का प्रयास करें, वो माध्यम अपनाएं जहां से इनकम आ सकती है और आपके लोन्स या आपकी लाइबिलिटीज़ किसी भी प्रकार की हैं वो रिकवर हो सकती हैं या सेटल हो सकती हैं। तो पहला ये हुआ कि avoid risky investments of any kind, चाहे वो शेयर बाजार में हो चाहे वो ज़मीन जायदाद में हो, उसमें रिस्की इन्वेस्टमेंट्स अवॉइड कीजिए। और दूसरा रहता है कि उसमें सोच समझ के अगर निवेश करते भी हैं तो अगर आपको हमेशा ही नुकसान हुआ है तो पूरी तरह से उससे दूरी बनाएं, बट अगर जो है करने भी करते भी हैं तो बहुत सूझबूझ के साथ, बहुत सोच समझ के ने के बाद ही आगे बढ़ें। और ख़ास तौर से ज़मीन जायदाद में अगर आपका ख़ास तौर से जिस तरीके के मैंने योग बताए, इसमें अधिकतम समय ये होता है कि आप अगर अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी में पैसा डालेंगे या कोई कंस्ट्रक्शन खुद से करवाएंगे वो अटक जाएगा या उससे फ़ायदा नहीं होगा, ज़मीन के रेट वेट गिर जाते हैं या फिर उसमें पचड़े पड़ जाते हैं, कोई ना कोई कानूनी लफड़े होंगे या कोई ना कोई उसमें जो है परिस्थितियाँ आपके अगेंस्ट जाएंगी, तो कोई फ़ायदा नज़र नहीं आने वाला होता। जनरली यही जो मैंने देखा है अभी तक वही आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पे एक पॉइंट ये रहता है कि ऐसे जगहों पे इन्वेस्टमेंट्स रखिए जो रिस्क ज़्यादा ना बढ़ाते। तो अंडर अगर फिक्स्ड एसेट्स हैं तो जैसे ज़मीन जायदाद कहीं खरीदते हैं तो भाई बने बनाए खरीदिए, अंडर कंस्ट्रक्शन को अवॉइड कीजिए। और ख़ुद भी कंस्ट्रक्शन अगर कराते हैं तो ये मान के चलिए पैसा और समय दोनों ज़्यादा लगेगा, कर्जे बढ़ सकते हैं, तो उस हिसाब से प्लान करके चलिएगा। दूसरा रहता है कोई भी जो शेयर बाजार या सट्टा बाजारी या कोई जुए वगैरह की अगर ऐसे इन्वेस्टमेंट्स या ऐसी तरीकों की आदतें हैं जिसमें आपने पैसा गंवाया हुआ है तो इनसे दूरी बना लीजिए पूरी तरीके से। उससे यह सोचकर ये झूठी उम्मीद ना पालें कि आप उससे रिकवर कर लेंगे, नहीं होने वाला। दूसरी बात ये रहती है कि अगला रहेगा जो भी प्रकार के, अब ये दूसरे लोग जो लोग बहुत ज़्यादा क्रेडिट पे डिपेंडेंसी है, पैसा तो आता है बट उल जलूल खर्चों में पैसा उड़ा देते हैं, तो हमेशा क्रेडिट पे डिपेंडेंसी बहुत हो जाती है। तो आप ये देखते हैं कि भाई I have a income source but I don't have any savings with me because you are spending in unnecessary useless things. तो इसमें यह बात रहती है कि अगर ये बारहवां भाव बहुत पैदा करता है, अगर बारहवां भाव किसी व्यक्ति का खराब है तो अधिकतम समय देखने मिलेगा कि जैसे दूसरे ग्यारहवें का संबंध बारहवें से बन जाए, अच्छा नहीं बन रहा, तो ये क्या रहेगा कि भाई आप जो है हमेशा जो भी एक यूजलेस एक्सपेंडिचर होता है उसमें पैसा गंवा देते हैं। तो जब आपकी ज़रूरत पड़ती है कि आज मुझे किसी पैसे की वाकई में किसी चीज़ के लिए आवश्यकता है, तब आपके पास जो है पैसे की जो है कमी होती है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये तब ज़्यादा देखने मिलती है when you are spending on unnecessary useless items. तो कोशिश ये करिए कि avoid unnecessary taking of credit, यानी क्रेडिट पे डिपेंडेंसी कम हो सके, इसका प्रयास होना चाहिए। दूसरा कि बेफालतू के जो खर्चे हैं जिसकी आपको आवश्यकता नहीं, इंपल्स में आके आपने खरीद लिया कि नहीं आज मेरा मन कर रहा है, थोड़े समय बाद आप उसको एनालाइज करेंगे तो देखेंगे कि यार इसकी ज़रूरत नहीं थी, ये ना भी होता तो भी बढ़िया था मेरी ज़िंदगी में। तो ये जो इम्पल्स शॉपिंग है या इम्पल्स परचेजिंग है, इससे थोड़ा सा कंट्रोल में करने का प्रयास करें। दूसरा होता है कि कई लोग कर्जे दे देते हैं, वापस नहीं मिलता पैसा। तो आपने किसी को पैसा दे दिया और फिर जो है वो आप किसी घर परिवार में दिया है, किसी दोस्त को दिया है, कहीं बाहर पैसा दे दिया, तो वो पैसा अटक जाता है, आता नहीं है। तो उसमें भी ये होता है कि आप जो है क्रेडिट अगर किसी से ले रहे हैं तो कम लिमिट में लीजिए, और अगर किसी को दे रहे हैं तो ये सोच के दीजिए कि जल्दी पैसा वापस नहीं आएगा। कई बार ऐसे योग होते हैं कि पैसा वापस आ पाता है, टाइम लगता है पर आ पाता है। पर कई बार ऐसे योग होते हैं कि आप दान समझ के दे दीजिए कि भाई आपने दे दिया, वापस आने की कोई संभावनाएं नहीं है। बट ये कुंडली टू कुंडली वेरी करता है। तो यहाँ पे ये बात रहेगी कि लोन लेना और देना, क्रेडिट पे आप अपने ऊपर चढ़ा लें या दे दीजिए किसी पे, ये दोनों को ही लिमिट में रखने की कोशिश करनी आवश्यक होगी, वरना कभी भी सेविंग्स नहीं देखेंगे लाइफ में। दूसरी बात रहती है कि ऐसे लोगों के साथ एक बात अवश्य मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप सेविंग जो है कहीं लॉक इन फॉर्म में करें। लॉक इन फॉर्म में यानी कि कोई पॉलिसीज़ होते हैं, डिपॉजिट्स होते हैं, जिनमें पैसा इकट्ठा एकमुश्त जो है लॉक हो जाता है, आप उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो कुछ समय बाद आपको मिलेगा। तो एटलीस्ट आपके पास क्या होगा कि वो पैसा भी कहीं ना कहीं खर्च होगा, आगे खर्च होगा, बट वो आपको बचाएगा कि भाई आपके पास वक्त पे पैसा अवेलेबल है और आपके पास कुछ सेविंग हो पा रही है। तो try saving in a lock in form in any in any capacity such as in various policies और इन डिपॉजिट्स, टर्म डिपॉजिट्स होते हैं उनके फॉर्म में भी कर सकते हैं, जिससे कि आपका पैसा थोड़े लंबे वक्त में इकट्ठा होता नजर आए आपको। और आप वो लॉक इन में इसलिए डालेंगे क्योंकि भाई आपके पास खर्चा करने के लिए अवेलेबल नहीं होगा। अगर अवेलेबल होगा तो खर्च हो जाएगा, बचेगा कुछ नहीं। लॉक इन में होगा तो it will still save itself. तो ये आपको बचाता है किसी भी प्रकार की अर्जेंसी में। दूसरा रहता है कि यहाँ पे अब ग्रहों के उपाय कहता हूँ, तो ये जो बातें मैंने कही ये बहुत आवश्यक है, इसका थोड़ा ध्यान रखिए। और दूसरा, कई बार ऐसा भी होता है कि कई बार जो है लोग, ये अक्सर मैंने देखा है कि इनकम सोर्स बहुत मैटर करता है। मान लीजिए कई बार आपकी लाइबिलिटीज फिक्स्ड होते हैं कि भाई खर्चे तो हैं ही, वो तो चलेंगे, बट इनकम प्रॉपर नहीं होती, तो उसमें हालांकि वो अपना टॉपिक अलग है, बट कई बार ऐसा भी होता है कि लोग जो उनके लिए काम अच्छे होते हैं, अगर कुंडली बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है, करियर को लेके योग अच्छे नहीं बने हैं, तो भटकाव की स्थिति बहुत होती है। आप ऐसे क्षेत्रों में अपनी ज़िंदगी में भटकते रहेंगे जिसमें आपको कोई बहुत ज़्यादा सफलता नहीं मिलती, और जो क्षेत्र अच्छे होते हैं उस तरफ दिमाग नहीं जाता, या फिर दिमाग जाए भी तो उस समय उसमें हमारी इच्छा नहीं होती काम करने की। तो जॉब डिससेटिस्फैक्शन है, या हमारा मिसडायरेक्शन है, या हमको मन नहीं करता उन क्षेत्रों में जो हमारे लिए अच्छे हैं। तो ये अधिकतम समय जो है कुंडली में अगर करियर को लेके अशुभ योग बने होंगे, चंद्रमा बुध वगैरह खराब होंगे, तो ये व्यक्ति के जीवन में इस परिस्थितियों को पैदा करते हैं जिसमें कि हम ऐसे क्षेत्रों में ज़्यादा अपने आप को काम करते देख रहे होते हैं जहाँ पे हमको बहुत ज़्यादा सफलता नहीं मिलती और कठिनाइयाँ, संघर्ष ज़्यादा होता है, इसलिए इनकम भी बहुत प्रॉपर नहीं हो पाती। और जो प्रॉपर सोर्सेज हैं, एरियाज़ हैं, उनकी तरफ या तो हमारा ध्यान नहीं जाता, जाता भी है तो हमारा मन नहीं होता, और अगर किसी कारणवश चालू कर भी ले काम तो छोड़ देते हैं। तो ये खैर कि करियर के योग होते हैं, बट अगर ऐसी परिस्थिति भी है तो इस केस में क्या होता है कि पहले व्यक्ति को प्रैक्टिकली ये आ, समझना चाहिए कि उनके लिए कौन से इलाके अच्छे हैं। जो इलाके अच्छे हैं उसमें अगर वो रिलेटेड काम करते हैं तो उससे इनकम सोर्स प्रॉपर एक स्टेबल फॉर्म में क्रिएट हो सकता है। अगर इनकम ही नहीं होगी तो आपके लोन सेटल कहाँ से होंगे, या फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बनेगी कहाँ से। तो ये बात रहती है कि income plays a very vital role. तो अगर ऐसा काम ऐसा ऐसा कुछ है तो हालांकि उसके लिए योग डिफरेंट होते हैं क्योंकि वो करियर की एनालिसिस है, बट अगर एक ये पॉइंट इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने आपको बताया। अब बात करते हैं ग्रहों के उपाय, तो ये प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है जिसका ध्यान रखा जाना चाहिए। अब बात करते हैं कि ग्रहों में ऐसे कौन से उपाय हैं, ज्योतिषीय उपाय हैं जिसको करा जा सकता है। तो इसमें ये बात रहती है कि भगवान विष्णु, लक्ष्मी और बगुलामुखी जी की पूजा करी जानी चाहिए। तो इसमें जैसे व्यक्ति जो है विष्णु, भगवान विष्णु में क्या है, मंत्र आप पढ़ सकते हैं, जैसे ओम नारायण नमो नमः ये मंत्र है। भगवान विष्णु का विष्णु सहस्त्र नाम है, गजेंद्र मोक्ष है, इनको पढ़ सकते हैं। भगवान विष्णु के अनेक स्तोत्र हैं, उनको पढ़ सकते हैं। मंत्र मैंने बताया, अगर इसको पढ़ते तो कम से कम पांच माला रोज तुलसी की माला पे जाप करें। दूसरा रहता है लक्ष्मी, लक्ष्मी जी का जो है मंत्र है और स्तोत्र है, स्तोत्र है श्री सूक्त और मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। स्फटिक की माला पे या कमल गट्टे की माला पे इसको तीन माला से पांच माला प्रतिदिन रोज पढ़ें। तो ये दो तो ये हुए भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी का। दूसरा है बगलामुखी जी का। तो बगलामुखी जी का जो मंत्र है, स्तोत्र भी है बट मंत्र मुख्य है, मंत्र है ओम ह्रीम बगलामुखी सर्वदुष्टा नाम वाचम मुखम स्तंभय जिह्वाम कीलय बुद्धि विनाशाय ह्रीम ओम, ये मंत्र है। इसको हल्दी की माला पे रोज एक माला मिनिमम, वैसे रिकमेंडेड है तीन से पाँच माला रोज किया जाए। तो ये खास तौर से अगर मंगल शनि अगर जो है खराब योग बनाए हुए हैं तो बगलामुखी जी की पूजा अवश्य करनी चाहिए। छठा भाव अगर बहुत ही बर्बाद चल रहा है तो अवश्य करें। तो यहाँ पे ये तीन तो ये हुए जिसको रोज में आप पूजा पाठ के रूप में जरूर करें। दूसरा रहेगा एक है कनक धारा स्तोत्र है, उसे भी पढ़ सकते हैं। श्री यंत्र पूजा घर में रख सकते हैं। लक्ष्मी नारायण की मूर्ति फोटो पूजा घर में रखिए और उनका विधिपूर्वक पूजा पाठ, पूजा कर, पूजन करने के बाद जो हमने उपासना कही उसे करेंगे। दूसरा श्री यंत्र रख सकते हैं और रुद्राक्ष भी पहना जा सकते हैं। जैसे इसमें दो मुखी, पांच मुखी, सात मुखी और दस मुखी रुद्राक्ष हैं, ये इस केस में धारण करे जा सकते हैं जो अगर वित्तीय परिस्थितियां जो है अशुभ चल रही हैं तो, तो ये अवश्य करें। और इसमें ख़ास तौर से जो भी ग्रह रिस्पॉन्सिबल हैं इस कुंडली में आपकी, जैसे मंगल, शनि, राहु, केतु, कोई भी जो खराब कर रहे हैं या छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी, वो अगर अशुभ योग बना रहे हैं तो उनका जो है उस दिन जो भी, जो भी ग्रह उनका स्वामी है या जो भी ग्रह ये अशुभ योग बनाए हुए हैं जो वित्तीय परिस्थितियां बर्बाद कर रहे हैं, उस दिन उन पर्टिकुलर ग्रह का उस दिन दान दे सकते हैं। तो यहाँ पे ये क्या है, ये ग्रहों के उपाय हैं जो ग्रहों को बल देने में मदद करेंगे। पर जो वास्तविक रूप से एक होता है कि आपको कुछ चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए, सजग होना चाहिए, वह अलग है, उसको ज़रूर ध्यान रखना जाना चाहिए। तो ये धीरे धीरे अब जैसे अगर इसको फॉलो करते तो एक चीज़ आपको देखने मिलेगी कि रास्ते खुलते हैं कि भाई दोबारा से जो है अगर गिरावट थी तो उत्थान शुरू हो, रास्ते मुहैया हो कि फिर से हम फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बना सकें, इनकम सोर्स बेहतर कर सकें, लाइबिलिटीज़ रीपे कर सकें और अपने लॉस्ट एसेट्स को दोबारा से क्रिएट कर सकें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हेल्प करेंगी। और एक बात का ध्यान रखेंगे, जो मैंने अभी तक सारी बातें कही, इसमें व्यक्ति की मनःस्थिति कैसी होनी चाहिए कि भाई जो आपको ऑलरेडी कहा गया कि आप मेहनत मशक्क़त की ओर ध्यान दीजिए, अचानक से कोई जो है धन लाभ नहीं होगा। तो यहाँ पे ये बात रहेगी कि यहाँ रीपेमेंट इज़ पॉसिबल, स्टेबिलिटी दोबारा से क्रिएट हो और आप जीवन में संपन्नता को फिर से देख पाएँ और वो मेंटेन रह पाए, उसके लिए एक मानसिकता ऐसी होनी चाहिए कि भाई कर्मठता के साथ अगर काम करा जा रहा है और हम सही मार्गों से पैसा ला रहे हैं तो तो हमारे पास जो है आगे ये एक तरीके से परिस्थिति सुधरे और वृद्धि हो और वो स्टेबलाइज हो जाए। बट अगर आप ये कहते हैं कि नहीं किसी तरीके से बस अचानक से शॉर्ट टर्म में शॉर्ट टर्म किसी तरीके से लाभ हो जाए, अचानक से कोई छप्पर फट पड़े, ये सब नहीं होगा। तो ये सब मन से वहम और ये सब जो बातें हैं, फॉल्स होप्स, इनको किनारे करेंगे, थोड़ा कर्मठ स्वभाव अपनाने का प्रयास करेंगे तो धीरे धीरे देखेंगे कि जीवन में जो भी परिस्थितियां अगर आज जो है आपके विपरीत भी चल रही, विपक्ष भी चल रही हैं, ये निश्चित है कि वो सुधरना शुरू हो जाएंगे। पर आपको ग्रहों के उपाय के साथ साथ वास्तविकता पर भी ध्यान देना होगा। देंगे तो आप खुद अपने जीवन में परिवर्तन देखेंगे। ये जो है कुछ बातें थीं जो बहुत महत्वपूर्ण थी, जो मुझे लगा कि आज इस विषय के ऊपर जो है चर्चा की जानी चाहिए। तो यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरी website, Facebook page और Instagram पे भी जा सकते हैं। इनके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार और धन्यवाद।